इस बुलिटिन के प्रावय जख है काम्टी मोटर्स चिन्दवाडा प्रति व्यक्ति आये 9740 रुपिय थी जो आज 7-8000 रुपिय रह गई है और भाजपा अपने भाशनों में संपन और खुशहाल मद्धिप्रदेश का बखान करते नहीं ठक रही है जबकि हकीकत आप सभी के सामने हैं मैंने अपनी जवानी और जीवन चिन्दवाडा को समर्प सॉपी है Sultan सिंबाडा मेरे दी जिन्दवी है और आपने प्यार मुझे दिया उस प्यार कि ऊप्यार वनिश्क्रास से जो बल रुफशक्ति मुझी ने लिए उस बल रुफशक्ति से हम आजए करें दोले के मुझे याद है अमर वारा हर रही पथाल पोट ऐसी जगे है जहां की लोग सीविज कप्रे पहन ते आज महां के बच्चे टी-शिर्ट और जीन में गूंते ते आप जब मैं बोपाल में कहता का मैं चिल्बारा से हूं ते काम सा चिल्बारा ताहां है ये चिल्बारा ये पू चिल्बारा की पहचाब नेगी है आज आप कहीं भी जाएं आप छाती ठोक कर कह सकते हों चिल्बारा से आजए है नगरी प्रशासन मंत्री सह क्लस्टर प्रभारी कैलाश विजवरगी ने आज शेहर के नीची हुटल में सामाजिक संबाद कारिक्रम को संबोधित करते क्या जाती गत जनगरना से देश में खुशहाले आएगी हमारे सब समाज में जाती भेद से संघर्ष उत्पन होगा देश और समाज में सामाजिक्ता समरस्ता और जाती भेद को नापन अपने देने के उदेश से हमारे प्रधान मंत्री ने पहले ही सपष्ट कर दिया था कि उनके लिए देश में केवल चार ही जातियां हैं जिन में क्रमशह, घरीब, महिला, किसान और युवा शामिल हैं कारिकर में ब्रह्म समाज अध्यक्ष विजय पांडे, अध्यक्ष सोनी समाज हरी ओम सोनी, अध्यक्ष कलार समाज नंद किशोर सूरेवन्शी, अध्यक्ष सिंधी समाज बंटी लालवानी सहित बड़ी संख्या में सामाज गंधू उपस्थित रहे कि हमारे बढ़ने लिग ते खिलने वाला गांद एक अधिया लूग समर्क दरवद है को ताटा है इससे हाद शिलोग समार की रहने वारे के टींगी शान पड़ेगी जब कोब दी जोग सवाने नहीं पोल्ड मिको पहस है सिद्ध सिमरिया हनुमान मंदिर पहुचकर मद्य प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और सांसद नकुलनाथ ने माढ ठाटेका और ईश्वर से सर्वकल्यान की प्रार्थना की प्रथम पूजी भगवान श्री गणेश की चरणों में माठा ठेकने के बाद मंदिर के गर्भ ग्रेह में विराजमान समस्त देवी देवताओं की पूजा अर्चना कर जिले के लिए सुख शान्ती वा समरिध्धी की भाजपा लोगसभा प्रत्याशी विवेक बंटी साहु ने मंगलवार को कोईलांचल खुशेत्र के परासिय विधान सभा के शिवपुरी मंदल के ग्रामीन इलाखों में जन संपर्क किया जन संपर्क के दोरान विवेक बंटी साहु ने नुकड सभाओं को संबोधित करते हुए कहा कि एक समय था जब कोईलांचल खुशेत्र से जिले का व्यापार चलता था लेकिन नेता जी की परिवारवादी राजनीती के कारण कोईलांचल में व्यापार लगभग खत्म हो गया मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि देश में जिस तरह मोधी की गारंटी काम पूरा होने की गारंटी होती है उसी प्रकार यह भी गारंटी है कि कोईलांचल रुक्षेत्र में पुराने खदानों के साथ नई खदाने भी खोली जाएंगी इन खदानों में जिले के लोगों को प्रमुक्ता से रोजगार भी मिलेगा जन संपर्क के दौरान प्रत्याशी विवेक बंटी साहू के साथ जिला महामंत्री परमजीत सिंविज मंडल अध्यक्ष देवी लाल पाल जिला पंचाट सदस अरुन यदुवन्शी वा अनपदाधिकारी एवमकार करता उपस्थित रहे करेंगे 25 करोण को कई देशों की अबादी नहीं है उससे कम अबादी है उतने जादा लोगों को इतने कम समय में करीपी रेगा से बहां निकालने के किसी ने काम क्या है हर तर निर्मानकार विकास में भी नहरे आयां चूरा हैं जार जन्मु बश्मी ले रदाक इमाचल यहां पर निर्मानकार बहुत कटिन होते थे चोटे चोटे निर्मानकार कटिन होते थे वह बड़े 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 डेम और बड़े आईवे बड़े अपकी बार चारसो पार, अपकी बार, चारसो पार, एक बार फिर, अपकी बार, चारसो पार, पिर, चारसो पार चिंदवारा की राजनीती में कमलनाथ के सार्थी कहे जाने वाले दीपक सक्सेना को मनाने मंगलवार शाम कमलनाथ उनके निवास रोहना कला पहुंचे कमल नाथ के साथ पांचों विधायक भी मौजूद थे प्राप्त जानकारी के अनुसार विधायकों ने दीपक सकसेना को भाजपा में ना जाने के लिए भी मनाया करीब आधे गंटे की चर्चा में कई मुद्दों पर दीपक सकसेना और कमल नाथ की बाचीत हुई कमल नाथ के अचानक सभी विधायकों के साथ रहोना पहुंचने से यह साफ है कि कमल नाथ आज भी दीपक सकसेना को अपना सबसे पुराना और इमानदार साथ ही मानते हैं चिनवाडा शेर के प्रतम M.D. चाती रोग विशिशग्य मिदानता हॉस्पितल गुरगाओं से प्रस्थिक्षित डक्टर मनोच किनकर अचिनवाडा के कल्पतर हॉस्पितल में सेवाईं दी रहे हैं संबंदित बिमारियों की इलाज के आज ही आए कल्पतरू हॉस्पिकल दशेरा मैदान के पीछे पूनम चेंबर सांसद नकुलनाथ आज मोखेड के कामटी वा दमुआ माल के उमरेट में आयोजीत दो जनसभाओं को संबोधित करने पहुँचे इस दोरान नकुलनाथ ने भाजपा को जम कर गेरते हुए कहा कि भाजपा ने पहले भी जनता को धोखा दिया और आज भी धोखा दे रही है चुनाफ से पहले भाजपा कह रही है कि रोजगार देंगे कब देंगे पता नहीं इसके पहले भी कहा था दो करोड युवाओं को रोजगार देंगे जबकि 14 करोड से अधिक युवा बेरोजगार हो गए किसानों की लागत दोगुनी हो गई पर आए आज भी जहां की तहां है आज हमारा OBC वर्ग, हमारा आधिवासी वर्ग कतरे में है कतरे में इसले है क्योंकि जो आरक्षन हमने यानि कॉंग्रेस पार्टी ने आपको दिया आज भारतिय जन्ता पार्टी वो आरक्षन चीनना चाहती है मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि स्वर्गे इंद्रा गांदी जी ने वो कानून लाए जिससे आज हमारे आधिवासी बाई बेन कुछ केती बाड़ी कर सकते हैं आज उनकी जमीन सुरक्षत है और वो कांग्रेस पार्टी की देन है स्वर्गे इंद्रा कांदी जी ने ये कानून लाए जिससे आज हमारे आधिवासी वर्ग और OBC वर्ग को आरक्षन मिल रहा है और भारते चलता पार्टी One India Single India एक भारत के जंडे के नाम पर आपसे ये आरक्षन चीनना चाहती है लेकिन मैं आपको विश्वास देराना चाहता हूँ कि कांग्रेस पार्टी के होते ये आरक्षन हमारे OBC वर्ग, हमारे HC वर, ST वर्ग से कभी चीना ली जाए जाए चिन्दवाडा दौरे के दौरान मुखेमंतरी मोहन यादव ने शहनांई लौन में आयो जीत एक चर्चा व्यापारियों के साथ कारिकर्म में पहुँचे जहां मुख्य मंत्री ने व्यापारियों और प्रबुध जनों को संबोधित करते हुए कहा कि ये बदलता दौर है अब 45-45 साल मौके नहीं दिये जाएंगे छिंदवाडा का बेटा विवेक बंटी साहु जब संसद में मोधी जी के साथ बैठेगा तो आपका हमारा सब का सीन 56 इंच का हो जाएगा बता दें की कारिक्टर में 30 से अधिक व्यापारिक संगठनों ने शिर्कत की इस दौरान नगरी प्रशासन मंत्री सह क्लस्टर प्रभारी कैलाश विद्यवर्गिये लोगसभा प्रत्याशी विवेक बंटी साहु भाजपा जिला अध्यक्ष शेश र अधियापारी बंधु एवं प्रभुद्जन उपस्थित थे बात के लिए कि आप इतने 12 सालियों के बिल्कुल नाकूर से लगावा इसके बाड़ा है लेकिन आश्चरी की बात है कोई पांस यार लेबर का एक कार खाना नहीं मिलेगा पूरा चिंदवड़ा देखने इतना बगल में महराश्ट लेकिन मेडिकल कॉलेज के लिए भी सरक इतने सारे कोर्स हो गए अब नहीं नहीं प्रकार के जिसमें बड़ी संभावना और तेजगति से दोड़ता इतनी तेजगति से दोड़ता इसे टेक आफ करता है इस दस वर्षों में इस देश की अर्थ विर्था रन्वे के रन्वे पर तोड़ रही हो रहे हैं तम टेक आफ करने वाली है 2024 के चनाओं के बाद देश की अर्थ विर्था एक दम टेक आफ करेगी भारत आज इतना शक्ति शानिक देश होगा महानगरों की सुविदा अब चिन्वाडा के पूला ग्राउंड कॉंग्रेस कार्याल के पास स्थित कल्पतरू हॉस्पिटल में उपलब्ध है जो आप पाएंगे दिली से प्रसिक्षित और मदर्थ हॉस्पिटल गुर्गाओं में अपनी सेवाएं दे चुकी चिन्वाडा जिले की सरप्रतम हाई रिस्क प्रेगनेंसी और निसंतानता की विशेशग्य गाइनेकलोजिस्ट MS-DNB डॉक्टर शिवांगी पांडे जहां संतान ही निराज दंपत्यों का इलाज IVF-IUI द्वारा किया चुआता है इसके साथ ही सोनोग्राफी, हाई रिस्क प्रेगनेंसी, बारबा घरपात का इलाज, टीटी का ओप्रेशन और टीटी खोलने का ओप्रेशन, बच्चेदानी का ओप्रेशन, दुरविन द्वारा सरजरी, नॉर्मल और ओप्रेशन द्वारा डिलेवरी, मासिक धर्म से संब से ग्रसित हो जिससे बच्चे एवं मा को किसी प्रकार की शती यहानी पहुंच सकती हो उसे हम हाइडस प्रडियंसी कहते हैं अब इस चीज का इलाज हमारे चिंवाड़ा जिली में संभाव है संभनित बिमारियों की इलाज के लिए आज ही आए कल्पतरू होस्पिटल दशेरा मैदान के पीछे पूनम चेंबर चना मसूर सरसो उपारजन के लिए कुल 16 उपारजन केंद्र और गेहुं उपारजन के लिए कुल 85 केंद्र बनाए गए हैं इन फसलों के उपारजन का कारे प्रारंब हो गया है जिसका जमीनी इस्थिती का जायजा लेने कलेक्टर शीलेंद्र सीह ने आज अनुवे भाग चौरई के अंतरगत उपारजन के इंद्रों का ओचक निरिक्षन किया और खरीदी की व्यवस्थाएं देखी गेहू पारजन कारे मिला पर वाही पाय जाने पर चौरई के कनिष्थ आपूरती अधिकारी को कारण बताओ नोटे से जारी करने के निर्देश भी दिये गए वही तहसील चांद के एस इश्वर वियर हाउस पांजरा के आकस्मिक निरिक्षन के दौरान उन्होंने वियर हाउस को मेंटेन करने, सफाई, पुताई कराने और खरीदी के लिए सभी आवशक व्यवस्थाएं सुनिशित करने के निर्देश दिये चौरही में कॉंग्रिस कारेले के उद्घाटन में पहुंची सांसद नकुल नाथ की पतनी प्रिया नाथ ने कारेकरताओं को संबोधित करते हुए कहा कि जब मैं पिता कमल नाथ को देखती हूँ तो बहुत दुख होता है जिने हमने अपना समझा अपने परिवार की तरह प्यार दिया कमल जी ने अशिरवाद दिया जब उनकी अगनी परिक्षा का समय है तो उन्होंने धोखा दिया प्रिया नाथ ने आगे कारेकरताओं से कहा कि हम में से कोई कभी हिम्मत नहीं हारेगा मैं बिल्कुल भी डर ही नहीं रही हूँ दुख जरूर हुआ है बहुत दुख हुआ है जब मैं पिता जी कमलनाच जी को देखती हूँ तो दुख होता है कि जिने हमने अपना समझा जिने हमने हमेशा अपनी परिवार की तरे प्यार दिया कमलनाच जी ने आशिरवाद दिया जब उनकी अग्मी परिक्षा का समय आया तो उनने दुखा दिया तो दुख जरूर होता है क्योंके दिल से हमने उने माना था डर्ग कते ही नहीं है क्योंके हमारी असली ताकत हमारी असली बल और शक्ति तो यहां उपस्तित है निगम कमिशनर चंदर प्रकाश रायद्वारा लगातार मतदान केंद्रोकिन निगराई एवम निरिक्षण का कारे किया जा रहा है इस एकरम में निगमा युक्त आज शेहर की सफाई व्यवस्ता देखने निकले उन्होंने शेहर के मुख्य व्यवस्ताइक शेतर गांधी गंज शनीचरा बाजार चार फाटक मानसुरवर कॉंपलेक्स शेतर एवम राजीव गांधी बस स्टेंड का ब्रहमन किया इस दोरान कमिशनर ने करमचारियों को सफाई व्यवस्ता में सुधार के निर्देश दिये आदर्श आचार सहिता लागू होते ही परिवहन अधिकारी द्वारा सभी छोटे बड़े घरेलू वहन स्वामियों वह सभी व्यापसाइक वहन संचालकों को हूटर, सायरन, बैनर, स्लोगन, पदनाम, नेम प्लेट को ततकाल हटाने संबंधी विशेश निर्देश दिये गए हैं इस संबंध में परिवन विभाग के विशेश जाच दल द्वारा लगातार कारवाही की जा रही है इसी क्रम ने आज परासिय मटकुली मारग पर वहनों की सघन जाच की गई जिसमें नियमों का पालन ना करने पर 9 वहनों से 25,730 रुपय का जुर्माना लिया गया जिसमें हाई सिक्यूरिटी नंबर प्लेट नहीं लगाने पर 8 वहनों पर चलानी का रुपय का जुर्माना शामिल है